Hello friends, welcome to my channel. तो आज मैं आपसे एक बार फिर kitchen tips share कर रही हूँ जो आपकी kitchen में बहुत हेल्प करने वाले हैं और आपकी परेशानियों को भी काफ़ी दूर कर देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो।
सबसे पहले टिप्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बासी चावल को लेके। कई बार जब हम अपने घर में चावल बनाते हैं तो ज़्यादा चावल बनने की वजह से वो बासी हो जाते हैं, फिर उन्हें खाना कोई पसंद नहीं करता है। तो किस तरीके से हम अपने बासी चावल को फिर से ताज़ा बना सकते हैं, इस तरीके को आप देख लीजिए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले हम लेंगे कुकर। तो अगर आपने चावल कुकर में ही रखे छोड़ दिए हैं और कुकर में ही बासी हो गए हैं तो आप ये तरीका उसमें भी कर सकते हैं। तो हमने सबसे पहले कुकर में ये बासी चावल डाल दिए हैं। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालना है। तो यहाँ मैंने चार से पाँच चम्मच पानी लिया है, तो थोड़ा सा हमने इसमें पानी डाल दिया है। तो अभी हम इसमें ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए रख देते हैं गैस के ऊपर। हम इसमें से प्रेशर बनाएंगे, हमें इसमें सीटी नहीं लगाना है। तो तीन से चार मिनट के लिए हम इसे मीडियम फ्लेम पर रख देते हैं। तो अब हमने इसे तीन से चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे रख दिया है। उसके बाद हम फ्लेम को कर देंगे बंद और फिर हम अपना कुकर खोल के देखेंगे। तो चलिए तीन से चार मिनट हो चुके हैं और मैं आपको दिखा देती हूँ कुकर को खोल के कि हमारे चावल कैसे बने हैं। तो आप देख सकते हैं, मैं इसे एक बार चला देती हूँ। तो ये चावल हमारे जो बासी थे वो बिल्कुल ताज़े बन चुके हैं। तो अब इन चावलों को खाने से कोई मना भी नहीं करेगा और कोई खाएगा तो ये भी नहीं कहेगा कि वो बासी चावल खा रहा है। तो इस तरीके से आप अपने बचे हुए बासी चावल को ताज़ा कर सकते हैं और बड़े आसानी से आप इस प्रोसेस को कर सकते हैं। तो इस ट्रिक को भी आप एक बार ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद मुझे ज़रूर बताएं कमेंट करके कि कैसी लगी आपको ये ट्रिक। तो चलिए चलते हैं अपने kitchen के दूसरे टिप्स की तरफ। तो हमारा आज का kitchen का दूसरा टिप्स है kitchen के प्लेटफॉर्म को लेके। जब हम kitchen में सब्जी बनाते हैं, खाना बनाते हैं, तो सब्जी काटने में उसके जो छिलके निकलते हैं उससे जो kitchen का प्लेटफॉर्म है काफ़ी गंदा हो जाता है, वो देखने में अच्छा भी नहीं लगता है और हमारा काम भी बढ़ जाता है उसे साफ़ करने के लिए। तो इसके लिए आप अपने kitchen के प्लेटफॉर्म पे इस तरह की एक बास्केट, कोई भी बास्केट लेके रख सकते हैं। तो उसमें जब भी आप सब्जियाँ काटें तो उसके जितने भी छिलके निकले आप इस बास्केट में रखिए, नीचे नहीं रखेंगे। अगर आपके kitchen में डस्टबिन नहीं है तो आप इस तरीके की बास्केट रख सकती हैं सब्जियों के छिलके रखने के लिए, जिससे आपका kitchen का जो प्लेटफॉर्म है वो भी गंदा नहीं होगा और आपका काम भी आसान हो जाएगा सफाई करने के लिए। तो आप इस तरीके से इस पर पेपर भी बिछा सकती हैं, जिससे कि आपकी बास्केट ज़्यादा गंदी नहीं होगी। और जब आपका काम हो ख़त्म हो जाएगा तो आप इस पेपर को भी हटा सकते हैं और अपनी इस बास्केट को आप धोकर रख सकते हैं। तो ये आपके काम को और आसान बना देगा। तो आप इस ट्रिक को भी ज़रूर ट्राई करके देख सकते हैं फ्रेंड्स।
तो चलिए चलते हैं अपनी तीसरी टिप्स की तरफ। तो तीसरी टिप्स हमारे kitchen की ये है कि कई बार जब हम अपने घरों में काफ़ी सामान लेके आते हैं, बटर लेके आते हैं या बाहर से सब्जियां पैक करके लेके आते हैं, तरीके से हमारे पास कई सारे डब्बे इकट्ठे हो जाते हैं। तो हमारे kitchen में जब भी हमें कंटेनर की ज़रूरत पड़े तो हम इन डब्बों का यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से सामान रखने के लिए। और ये डब्बे जो होते हैं एयर टाइट होते हैं। इस तरीके से हम इन डब्बों में अपने घर की ज़रूरत की चीज़ें रख सकते हैं और वो ख़राब भी नहीं होंगी क्योंकि ये डब्बे जो हैं एयर टाइट होते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने कई सारे जो पैकेट में मसाले आते हैं तो एक बार खुलने के बाद या बारिश में उनमें सीलन आने लगती है, उनमें हवा लगने लगती है। हम टेप लगाने के बाद भी उन्हें अच्छे से पैक नहीं कर पाते दूसरी बार। तो इस तरीके से हम ये डब्बी लेके उसमें मसाले भर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं और उस पर जो एक्सपायरी डेट होती है या जो मसाले का नाम होता है वो हम इस तरीके से लिख सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ काफ़ी मसालों के नाम ऊपर लिखे हुए हैं, मेंशन किए हैं, उनकी जो एक्सपायरी डेट है वो भी हमने मेंशन की हुई है। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम अपने घर में पड़े डब्बों को यूज़ करके अपने रुपए बचा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये ट्रिक भी आप ज़रूर यूज़ करके देखें। तो चलिए चलते हैं अपनी चौथी टिप्स की तरफ। तो ये टिप्स मेरी प्याज को लेके, कई बार आपने देखा होगा मार्केट में जब नई प्याज आती है तो ये काफ़ी तेज़ होती है, जिसको छीलने में या तो हमारे आंखों में बहुत आंसू आते हैं या फिर कई बार लोगों को तो आंखों में जलन होने लगती है इसको प्याज को छीलने से। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, प्याज को आप छीलें और पाँच मिनट के लिए आप इस तरीके से पानी में डुबो के रख दें इसे और पाँच मिनट के लिए आप इसे डला रहने दें और फिर आप इसको निकाल के फिर काटेंगे तो आपको बिल्कुल भी इसका झाग नहीं लगेगा, आपके आंखों में प्रॉब्लम नहीं होगी, आंसू नहीं आएंगे। या फिर आपको पानी में नहीं डालना है तो आप प्याज को छील के पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख दें, फिर आप इसे काट सकते हैं। तो चलिए हम अपनी नेक्स्ट टिप्स देख लेते हैं। तो अगली टिप्स हमारी आपको अदरक को लेके कि अदरक को किस तरीके से हम घर में स्टोर करके रख सकते हैं ताकि ये सूखे नहीं बिल्कुल भी और इसमें जो लंबे लंबे रेशे आ जाते हैं वो भी ना आए। तो इसके लिए हमें सबसे पहले अदरक को धो लेना है अच्छी तरह से। तो हमने इसको अच्छे से धो लिया है पानी से और फिर हमें एक सूखा कपड़ा लेना है, साफ़ कपड़ा इस तरीके से, और फिर हम इसे ऐसे कपड़े से पोंछ लेते हैं ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा पानी है वो भी सारा अच्छे से सूख जाए। फिर हम इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही खुले में छोड़ देंगे ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा मॉइस्चर भी होगा वो सारा अच्छे से सूख जाए। तो हमारे ये सारे अदरक का मॉइस्चर अच्छे से सूख चुका है। तो अब हम इसे स्टोर करेंगे। तो इसके लिए आप इस तरीके से कोई भी प्लास्टिक का कंटेनर ले सकते हैं, डब्बा ले सकते हैं जो एयर टाइट हो। तो उसमें हमें इस तरीके से टिश्यू पेपर लगा देना है। तो अब हम इसमें अदरक रख के इसे टिश्यू पेपर से अच्छी तरह से रैप करके एयर टाइट डब्बे में फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आराम से आप इसे पंद्रह से बीस दिन के लिए स्टोर करके रखिए और जब आपको लगे कि आपका टिश्यू पेपर गीला हो चुका है तो आप फिर से नए टिश्यू पेपर में अदरक को रैप करके इसी तरह इसे एयर टाइट डब्बे में फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। आपका अदरक जो है बिल्कुल भी इसमें रेशे नहीं आएंगे, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, सूखेगा नहीं। आप ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।
तो चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो अगली टिप्स हमारी बेडशीट को लेकर है। जब भी हम अपने बेड पे बेडशीट बिछाते हैं तो 10 से 5 मिनट बाद अगर उसके ऊपर बच्चे चढ़ते हैं या खेलते हैं तो वो सारी बेकार हो जाती है, जितने अच्छे से हमने उसे सेट करी हुई थी। तो इसके लिए आप किस तरीके से आप अपनी बेडशीट को बिछाएं कि आपकी बेडशीट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी और वो पूरे दिन आपकी ऐसे ही चलेगी। तो इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको वो ट्रिक बता देती हूँ। तो आपको बेडशीट के चारों कोनों पे पकड़ते हुए इस तरीके से नोट लगा देनी है। तो आप जो नोट लगाए आप ये याद रखिएगा, नोट आपकी बड़ी होनी चाहिए, छोटी सी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल कॉर्नर से नहीं लगानी है, थोड़े कपड़ा छोड़ के लगानी है। आप देख सकते हैं जिस तरीके से मैं लगा रही हूँ। हमें नोट जितनी बड़ी लगेगी हमारी बेडशीट उतने अच्छे से फंसी रहेगी, निकलेगी नहीं। तो इस तरीके से हमें चारों कोने पे बड़ी बड़ी नोट लगा देनी है। तो आप देख सकते हैं मैंने चारों कोनों पे इस तरीके से ये गांठ लगा ली है। तो अब हम अपनी बेडशीट को बिछा लेते हैं। तो सबसे पहले हम गद्दे के ऊपर बेडशीट को सेट करेंगे सिर्फ। तो पहले मैं ऊपर वाले पोर्शन पे बेडशीट को ऐसे ही बिछा लेती हूँ, सेट कर लेती हूँ। बेडशीट को ऊपर वाले पोर्शन पे अच्छे से सेट कर दिया गद्दे पे। अब हमने जो गांठ बांधी है इसमें हमें उसे पकड़ना है। तो आप देखिएगा अच्छे से इस तरीके से हमें गांठ को पकड़नी है और कपड़े के साथ घुमाते हुए अंदर गद्दे के नीचे फंसा देनी है। तो हमने गांठ को पकड़ा कपड़े के साथ, बेडशीट के साथ, और घुमाते हुए इसे गद्दे के नीचे दबा दिया। तो इस तरीके से हमें चारों कोने पर हमें इस तरीके से ही करना है। तो हमने इस तरीके से ये गांठ पकड़ी और बेडशीट के दोनों कोनों को पकड़ते हुए और गांठ को घुमाते हुए और गद्दे के नीचे हमें फंसा देना है इस तरीके से। जब आप इस तरीके से बेडशीट बिछाएंगे तो आप खुद देखिएगा आपकी बेडशीट पूरे दिन चलेगी, बच्चे भी खेलेंगे उसके ऊपर, तो आपकी बेडशीट है जो बिल्कुल भी नहीं बिगड़ने वाली। चाहे वो आपकी कॉटन की बेडशीट हो या कोई और कपड़े की भी बेडशीट हो, आपकी बेडशीट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी अगर आप इस तरीके से बिछाएंगे तो। ये भी ये कॉटन की बेडशीट नहीं है, लेकिन मैं एक बार इस तरीके से बिछा देती हूँ तो मेरी ये बेडशीट सारा दिन चलती है, बच्चे भी इसके ऊपर खेलते हैं और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से अपनी बेडशीट बिछा के देख सकते हो, आप खुद देखेंगे कि आपकी बेडशीट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी, सारा दिन चलेगी। मैं अपनी बेडशीट को इस तरीके से ही बिछाती हूँ, सिर्फ आपको चारों कोने पे एक गांठ लगा देनी है और उसको नीचे फंसा देनी है गद्दे के नीचे घुमाते हुए कपड़े में, और फिर देखिएगा कि आपकी बेडशीट पूरे दिन चलने वाली है और बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाली है। आपको बार-बार अपनी बेडशीट को ठीक नहीं करना पड़ेगा।
तो फ्रेंड, इस टिप्स को भी आप ज़रूर ट्राई करके देखें। चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप्स की तरफ। तो आज की हमारी अगली टिप्स आपके लिए ये है इस ड्रॉवर को लेकर। जब भी आपके घर में कम स्पेस होता है कि आप बड़े बड़े आइटम ला के अपने घर में नहीं रख सकते हैं, तो आप ऐसे छोटे आइटम मंगाकर अपने घर में सामान स्टोरेज करके बड़े आराम से रख सकते हैं। तो इस तरीके के ड्रॉवर्स आपको आराम से ऑनलाइन मिल जाते हैं और ये मेरे पाँच ड्रॉवर का है। आप चाहे तो दो ड्रॉवर का भी मंगा सकते हैं, तीन ड्रॉवर का भी मंगा सकते हैं, चार ड्रॉवर का भी मंगा सकते हैं। इस तरीके के ड्रॉवर मंगा के आप घर में अपने बिखरे हुए सामान को बड़े आसानी से लगा सकते हैं कम स्पेस में। तो आप चाहे तो इस ड्रॉवर को अपने kitchen में भी लगा सकते हैं, रूम में भी लगा सकते हैं, जहां आपको स्पेस कम हो और आपको सामान लगाना हो, सेट करना हो, तो इस ड्रॉवर की हेल्प से वो आप कर सकते हैं। मैंने ये ड्रॉवर अपने रूम में लगा के रखा है और इसमें मैंने अपने बेबी का सामान लगा के रखा है। तो आप देख सकते हैं ऊपर वाले पोर्शन में मैंने उसे तैयार करने का जो उसके मालिश के तेल हैं या क्रीम है वो सारे लेके रखे हैं, दवाइयाँ लेके रखी हैं। नीचे वाले ड्रॉवर में मैंने उसकी टी शर्ट, हैंकी वगैरह लेके रखे हैं और उसके नीचे वाले ड्रॉवर में मैंने उसकी पजामे वगैरह स्टोर करके रखे हैं। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे उसके पजामे लगा के रखे हैं। नीचे वाले ड्रॉवर में मैंने उसके कुछ शूज़ वगैरह हैं वो लेके रखे हैं और नीचे वाले ड्रॉवर में मैंने उसके डायपर वगैरह लगा के रखे हैं। तो इस तरीके से आप अपने घर में बिखरे हुए सामान को बड़े आसानी से लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप मेरा दूसरा ड्रॉवर भी देख सकते हैं, इसमें मैंने kitchen के बर्तन ला के रखे हैं और ये भी मेरा रूम में ही रखा है। तो इस तरीके से कम जगह में आप अपने सामान को बड़ी आसानी से लगा के रख सकते हैं इन ड्रॉवर की हेल्प से। और जब भी आपको ज़रूरत पड़े तो आप उन सामान को निकालिए और यूज़ कर सकते हैं बड़े आसानी से। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से भी आप अपने कम जगह में अपने सामान को बड़े आसानी से सेट कर सकती हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, चलते हैं अपनी नेक्स्ट टिप्स की तरफ। टिप्स आपकी kitchen की काफ़ी सारी परेशानियों को दूर कर देगी। तो जब भी हम सब्जी बनाने बैठते हैं kitchen में और अचानक कोई मसाला ख़त्म हो जाए या कोई चीज़ ख़त्म हो जाए और फिर हमें याद आए कि अरे ये तो हमें याद था पर हम मंगाना भूल गए, तो बड़ी परेशानी होती है ना बनाने में, फिर गुस्सा भी बहुत आती है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, आप अपने kitchen में हमेशा एक डायरी और पेन लेके ज़रूर रखें। मैंने यहाँ पे कुछ पेजेस को काट के इसकी डायरी बना ली है, आप देख सकते हैं। आप इस तरीके से भी अपनी डायरी बना के रख सकते हैं। आप पेज लीजिए, उसको एक शेप में काट लीजिए बराबर और उसमें एक स्टेपलर से पिन कर लीजिए और आपकी ये डायरी तैयार हो जाएगी। डायरी को आप हमेशा अपने पेन के साथ अपने kitchen में एक स्पेस पे ज़रूर रखिए, जिससे जब भी आप कोई रेसिपी बनाएं या कोई भी आपका मटेरियल है जो ख़त्म हो जाए तो आप उसे तुरंत नोट कर लीजिए। और जब भी आपके घर का कोई भी मेंबर मार्केट जाता है तो आप एक बार उस डायरी को ज़रूर चेक कर लीजिए कि आपको कोई सामान मंगाना तो नहीं।
तो इससे आपके kitchen की काफ़ी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएंगी। आप जब भी अपनी kitchen में कोई भी रेसिपी बनाने के लिए बैठेंगे तो आपके पास सारा सामान मौजूद होगा, तो इससे आपकी काफ़ी सारी परेशानियां भी दूर हो जाएंगी। तो आप इस टिप्स को भी ज़रूर ट्राई करें। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ जाके मेरे channel को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ में बेल आइकन का बटन भी ज़रूर दबाएं ताकि हमारी डाली गई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you for watching my video. Take care, bye bye.